नमस्कार तो आज हम बात करेंगे Himachal Pradesh public service commission की एक प्रेस नोट जारी किया गया है। इसमें बात की गई है, अभी जो एक रिज़ल्ट निकाला गया है HP ALLIED SERVICES का मेंस का तो इसका रिज़ल्ट निकाला गया है। इसको डिटेल में देखेंगे। इसका पीडीएफ जो है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। देखो, इसमें जो था 57,592 एप्लीकेंट्स ने जो था जिन्होंने अप्लाई किया था। इसके अलावा पचास हज़ार बच्चे जो थे वो एडमिट किए गए थे इसके लिए और सैंतीस हज़ार बच्चे जो थे वो अपीयर हुए थे exam में जाके। उसके बाद जब मेंस का एग्जामिनेशन हुआ था तो मेंस के एग्जामिनेशन के लिए जो था वो दो हज़ार तीन सौ इकतीस two thousand three hundred thirty one candidates जो थे वो क्वालिफाइड डिक्लेयर किए गए थे। इनमें से जो था two thousand one hundred seventeen candidate ने जो था वो अपना exam दिया था, ये लोग exam में अपीयर हुए थे। exam जो था वो छः से सात अगस्त 2020 के बीच कंडक्ट करवाया गया था। और उसके बाद अभी जो है, अभी रिज़ल्ट निकाला गया है मेंस का, अभी इसके बाद पंद्रह नंबर की डॉक्यूमेंटेशन जो है वो होगी। अब ये जो पंद्रह नंबर की डॉक्यूमेंटेशन होगी, इसके लिए देखते हैं कितने बच्चे निकाले गए हैं। जनरल कैटेगरी के बच्चे देखेंगे कि एक सौ इकहत्तर बच्चे, वन सेवेंटी वन कैंडिडेट्स जो हैं यहाँ पर निकाले गए हैं जनरल के। उसके बाद शेड्यूल कास्ट की बात करें तो शेड्यूल कास्ट के 51 कैंडिडेट जो हैं वो निकाले गए हैं। बात करें शेड्यूल ट्राइब की तो शेड्यूल ट्राइब के जो हैं वो थर्टीन, तेरह कैंडिडेट जो हैं वो निकाले गए हैं। ओबीसी के कितने कैंडिडेट निकाले गए हैं तो ओबीसी के 46 कैंडिडेट जो हैं वो इसके लिए निकाले गए हैं। ओबीसी के बाद जर्नल्स के निकाले गए हैं, जर्नल जो डब्ल्यू एफ एफ एम में आते हैं ये पाँच कैंडिडेट निकाले गए हैं। और B P L, B P L और शेड्यूल ट्राइब जो बी पी एल है इसका एक कैंडिडेट निकाला गया है। इसके अलावा जो है इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के भी निकाले गए हैं, तो ये जर्नल से निकाले गए हैं बी पी एल से वन ट्वेंटी थ्री बच्चे। तो ये जितनी भी नोटिफिकेशन है ये इस तरह से थी। बाकी अभी इसका पंद्रह नंबर का जो डॉक्यूमेंटेशन जो होती है वो होगी, उसके बाद जो है वो फाइनल रिजल्ट निकाला जाएगा। तो ये रिजल्ट के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन थी। तो आई होप कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। Thank you for watching this video.